ऐसे को लूँ गी और जैसों ही उस बटन पर क्लिक करेंगे तो यहां पर इस जगा पर सब्सक्राइब नाओंगी और जैसे सब्सक्राइबर क्लिक करेंगे तो यहां पर उसके काउंट बढ़ते जाएंगे कि कितने सब्सक्राइबर हो गया है इसलिए इसलिए बता रही हूं आप इस वीडियो उसको जरूर देखेगा ताकि आपको यह पता चले कैसे जवस्कृप से छोटे-छोटे अनिमेशन और छो पर यूसकोल झालता फाफी यूसकोल होतीय है बड़े-बड़े प्रोज्एक्स मों जब बैट्प से आते हैं या कुछ नई फंक्शनासरी बनानी डानी होती है तो वहां पर यूज है तो चलिए शुरू करते हैं तो मैं यहां पर बटन करूंगी यह मैंने यहां पर बट डिफाइन होने के बाद इस बटन को नाम दूँगी मैं सब्सक्राइब सब्सक्राइब एंड उसके बाद मैं इस बटन पर अब यह जो ओन्चे मैफ़ड और डेमो है यह मैं अन्क्लिक मैथड है इसको मैं कट करूंगी और यह इधर लिख दो ठीक है तो इस सब्सक्राइब बटन में जैसे ही क्लिक होगा और यह मैथड कॉल होगी जब यह मैथड कॉल होगी तो यहाँ पर मैं लिखूंगी सब्सक्राइबर काउंट सब्सक्राइबर काउंट सब्सक्राइबर काउंट ठीक है और यहाँ पर सब्सक्राइबर काउंट नहीं मैं कुछ भी नहीं लिखती हूँ वो मैं आपको जवस्क्रिप्ट से ही आड तो यह heading जो है, change जाएगी, ठीक है, तो अभी यह heading दिखे, इसलिए हमें कुछ तो लिखना होगा, तो यहाँ पर मैं लिखती हूँ, here will be subscriber, here will be, only here will be लिखती हूँ, ठीक है, तो मैं इसको save करती हूँ, अब क्या करना है, हम इस method को change करना है, तो हम style में जाएगे, और यहाँ पर, मुझे क्या करना है, मुझे एक variable लेना है, जिसको हमें increment करना है, जितने बार हम subscriber बटन पर click करें, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक where define करेंगे, आई, जिसको initialize करेंगे, 0 से, अब इस variable को, अब इस variable को मैं यहाँ पर simple increment कर दूँगी, तो जैसे ही page load होगा, तो यह variable 0 होगा, और जितने बार हम click करेंगे, तो यह बढ़ता जाए, अब देखते हैं, क्या होता है, तो मैंने यह page load गया, और जैसी मैं इस पर click करेंगे, तो 1, 2, 3, but अब here will be हट रहा है, तो यह हमें क्या करना है, यहाँ पर i++ के साथ subscriber count, और इसको मैं double quotes में लिख देती हूँ, और इसके बाद में फ़रा सा space छोड़ देती हूँ, और यहाँ लिख देती हूँ, प्लस, ठीक है, एक चीज़, और यह जो here will be subscriber count होगा, तो इसको मैं पूरा देती हूँ, ठीक है, तो अब मैं इसको save करती हूँ, अब हमारी HTML थोड़ी जादा अच्छी लगेगी, इसको मैंने, तो यहाँ आ रहा है, here will be subscriber count, तो हमने एक क्लिक किया, तो subscriber count is 0, बट हमें यहाँ 1 से initialize करना है, तो एक गलती हमने यहाँ कर दी कि यह variable जो है, एक पार क्लिक तो 1, तो अब यह 1 से initialize होगा, अब मैंने refresh किया और यह 1, 2, 3, 4, 5, तो जितने बार हम इसको क्लिक करेंगे, यह उतने subscribers बढ़ाता जाए, अब यह बात है कहने लाए, कि अगर जब हम इसको refresh करेंगे, तो यह फिर से अपनी पुरानी स्टेट में आ जाएगा, क् जब हमें से dynamic page बनाना होता है, यह server से कुछ connectivity करनी होती है, वो एक लंबी कहानी है, तब ही, जब यह dynamic page बनेगा, तब ही हमारा यह जो subscriber count है, यह hold करके लखेगा number, और उसके आगे जब कोई और भी क्लिक करेगा, लोड करेगा, पेज तो भी बढ़ता जाएगा, तो वो एक जब कहानी है, ठीक है, अभी मैं static page बता रहे हूं, इसलिए आपको यह बार बार refresh करने के बाद, यह फिर 0 पर आजाएगा, ठीक है, थैंक यू फर वाचिंग,